रेड कलर की जो बेल्ट है उसमें नजर आती हुई आशिका घोष, और उनके सामने देखना है रेड कलर की बेल्ट में स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रही है। देखिए नन्ना सा प्यारा सा चेहरा, मासूम सा चेहरा नजर आ रहा है, और ये है Sargam. क्या बात है, आठ से नौ साल की कैटेगरी में Sargam के सामने होंगी आशिका घोष। मजेदार होगा ये बाउट, कमाल है। दोनों ही नन्ही नन्ही कराटे का आमने सामने, और जब ऐसा अगर हम देखते हैं, ऐसे सीन देखते हैं, ऐसे दृश्य देखते हैं तो बड़ी खुशी होती है कि इन्हें देखिए अब सेल्फ डिफेंस के लिए अभी से तैयार किया जा रहा है, और ये बहुत ज़रूरी है आज के ज़माने में, कलयुग में, खासकर खासकर लड़कियों के लिए बहुत ज़रूरी ये पल, ये चीज़ें कराटे खासकर जो बहुत ही उपयोगी आपको जीवन में भी बनाती है। ये दोनों ही कराटे का आमने सामने super Gold की टक्कर है। आठ से नौ साल की कैटेगरी का ये super Gold का मुकाबला। शुरुआत, हालांकि थोड़े से लंबे कद की नजर आती है आशिका घोष, लेकिन क्या उसका फायदा उठा पाएंगी Sargam? ऐसे ही नहीं वो विनर बनकर के super Gold में आई है, उन्होंने भी बहुत कुछ किया है, मजा आएगा। हालांकि पॉइंट अभी तक किसी को मिला नहीं है, एक मिनट दस सेकंड का समय अभी भी है, शुरुआत हुई है लेकिन पॉइंट अभी किसी को नहीं मिला। और यहाँ अगर पॉइंट नहीं मिला अगर तो फिर वार्निंग भी दी जा सकती है। और अभी तक किसी को पॉइंट नहीं मिला, तीस सेकंड से ज्यादा का समय बीता, लेकिन उसी बीच एक पॉइंट यहां ले लिया है यूको पॉइंट, जीरो एक से बढ़त यहां बना ली गई है Sargam के द्वारा। आखिरी मोमेंट पे देखिए आप, और जीरो एक की बढ़त के साथ वो सेंचुरी पॉइंट भी इस समय Sargam के पास। वेल डन Sargam, जिस तरीके से चालाकी दिखाई, जैसे ही उन्होंने किक का इस्तेमाल किया आशिका ने, और बदले में एक पंच डिलीवर कर दिया Sargam ने, क्योंकि किक इस्तेमाल करते समय आपकी बॉडी जो है आगे की तरफ आ जाती है और वही एक मौका होता है जब आप किक सीधा अपना पंच जो है वो डिलीवर कर सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छी टेक्निक है कराटे के अंदर, जो कराटे का है, युवा कराटे का भी काफ़ी ज़बरदस्त बहुत अच्छा प्रशिक्षण इन्होंने लिया है। जीरो एक से बढ़त इस समय Sargam के पास है। आशिका वापसी करना चाहती, किक का इस्तेमाल किया था लेकिन अभी तक कामयाब नहीं हो पाई। पंद्रह सेकंड से कम का समय, बहुत ही लाजवाब। और इसी बीच ये बाजारी आ गई है। ये दो पॉइंट महत्वपूर्ण आए हैं जहां से ये मुकाबला वन साइडेड बनता नजर आ रहा है और अनबैलेंस हुई यहाँ आशिका कुछ समय के लिए, लेकिन उसी समय रेफरी ने खेल को रोका और एक यूको पॉइंट यहाँ आ चुका है। चार जीरो की बढ़त Sargam, क्या बात है, वेल डन Sargam. आज जिस तरीके से खेली है इस बाउट को, बहुत ही लाजवाब। चार जीरो से अजेय बढ़त, आठ सेकंड से कम का समय यहाँ, और आशिका के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो गया है। और इसी बीच एक बेहतरीन पंच, एक और यूको, एक और यूको Sargam के पास। कमाल है, पांच लगातार इस बढ़त को बरकरार रखा और इसी बीच विसिल का समय यहाँ हो गया है, और अगर विसिल बजी है तो फिर Sargam के गले में ये विजयश्री आ गई है। कमाल है, जबरदस्त, पांच जीरो से क्लीन स्वीप। आशिका ने बहुत बढ़िया प्रयास किया था।
इसी के साथ देखिए ये मुकाबला जो है समाप्त हुआ छह ज़ीरो एक यूको पॉइंट के साथ Sargam ने इस मुकाबले को समाप्त किया एक सेकंड से पहले। और ये वो क्षण जिसमें Sargam ने लगातार यूको पॉइंट्स बरकरार रखे। देखिए किक को किस तरीके से डक करके, डिफेंस करके उस किक को बेकार किया और उसके बाद वो पंच ट्रांसफ़र किया। ये देखिए, और इसी बीच ये पंच तो लगा था, लेकिन उससे पहले ही Sargam अपना काम कर चुकी थी, किक लगी थी वो। बहुत ही।